अब गाइज हम सभी को तो पता है कि जो Ultimatrix है वो सबसे अलग है। अगर आप लोग कंपेयर करोगे Ultimatrix को किसी और Omnitrix के साथ तो Ultimatrix में कुछ ऐसे फीचर्स हैं जो कि Ultimatrix को सबसे अलग बनाती है। तो इस वीडियो में मैं आपको Ultimatrix के कुछ फीचर्स के बारे में बताऊंगा कि आखिर Ultimatrix दूसरे Omnitrix से इतना ज़्यादा बेहतर कैसे है। कुछ यहाँ पर एडवांटेज भी हैं, कुछ डिसएडवांटेज भी हैं, तो आप लोग इस वीडियो को एंड तक देखते रहना। Number five, colour change. अब हम सभी को तो पता है कि जब एल्पिडो ने एजमत के हेडक्वार्टर से Ultimatrix को चुराया था तब वहाँ पर हमें देखने को मिला था कि जो उसका डायल का कलर था वो हमें ग्रीन देखने को मिल रहा था। पर जब एल्पिडो ने उस डायल को अपने Ultimatrix में लगाया तो उसका जो कलर है वो चेंज हुआ। और लास्ट में हमें ये देखने को मिला था कि जब बेन ने ले लिया था एल्पिडो से उसका Ultimatrix तो बेन ने वहाँ पर ग्रीन कलर कर लिया था। तो Ultimatrix में सिर्फ ये फीचर है कि वह अलग अलग तरह के कलर भी यूज़ कर सकता है जो भी यूज़र होगा Ultimatrix का। इसके अलावा गाइस कुछ ऐसे भी Omnitrix हैं जो कि हमें अलग अलग तरह के कलर के देखने को मिल चुके हैं। जैसे कि आपको याद होगा कि बेन ट्वेंटी थ्री का जो Omnitrix है वो आपको ब्लू देखने को मिलेगा, मैड बेन का आपको ऑरेंज देखने को मिलेगा। तो इस तरह से जो हमारा Ultimatrix है वो मात्र एक ऐसी Ultimatrix है जो कि कलर चेंज कर सकती है। Number four, auto scan mode. अब हम सभी को पता है कि कोई भी Omnitrix हो जब तक न्यू डीएनए Omnitrix को टच नहीं करती थी तब तक Omnitrix उस डीएनए को कैप्चर नहीं करती थी। और guys Ben 10 alien force में बेन ने किसी भी एलियन को ज़्यादातर स्कैन नहीं किया था, पर Ultimatrix में एक ऐसा फीचर था कि अगर सामने कोई न्यू डीएनए है तो वहाँ पर Ultimatrix काम करना बंद कर देती है जब तक कि वह उस न्यू डीएनए को स्कैन ना कर ले और Ultimatrix में उसका जो डीएनए है वो स्टोर करके ना रख ले। तो यहाँ पर जो Ultimatrix है उसके अंदर फास्ट ऑटो स्कैन मोड है। Number three, button feature. अब हम सभी को तो पता है कि Omnitrix को जो भी पहनता है Omnitrix उसका डीएनए लॉक कर देती है और गाइस Omnitrix तब तक नहीं उतरेगी जब तक उसका यूजर नहीं चाहेगा। पर Ultimatrix के केस में ये उल्टा है, यहाँ पर एक बटन मिलता है जिससे कि उस बटन को दाबने से Ultimatrix का साइज जो है वो बड़ा हो जाता है। और गाइस बाद में जाकर Ultimatrix में ये फीचर डाला गया था, तो यहाँ पर एक मात्र ऐसी Ultimatrix थी जिसको बटन से भी उतारा जा सकता था। नंबर फोर, अब हम सभी को तो पता है कि कोई भी Omnitrix हो उसको एजमत नहीं बनाया है, चाहे वो किसी भी डायमेंशन का क्यों ना हो। एजमत ही एक मेन ऐसा कैरेक्टर है जिसने Omnitrix को बनाया है, पर Ultimatrix के केस में ये उल्टा है, एजमत ने आधा बनाया है, बाकी एल्पिडो ने आधा बनाया है। क्योंकि हम सभी को पता है कि जब एल्पिडो ने Ultimatrix को चोरी किया था तो वहां पर एल्पिडो ने ही Ultimatrix के साथ कुछ काम किया था। तो यहाँ पर मात्र एक ऐसी Ultimatrix है जिसको दो लोगों ने बनाया है, एजमत और एल्पिडो दोनों ने। नंबर वन, ये जो मोड है वो Ultimatrix का सबसे इंपॉर्टेंट मोड है, क्योंकि यहाँ पर नंबर वन में आता है इवोल्यूशनरी फंक्शन। अब हम सभी को पता है कि कोई भी एलियन है उसका अगर इवॉल्व फॉर्म कोई ला सकता है तो वह Ultimatrix है। जैसे कि हमें देखने को भी मिल चुका है अल्टीमेट ह्यूमंगस और ultimate spider monkey, ultimate echo echo, तो उनके जो इवॉल्व फॉर्म होते हैं वो मात्र Ultimatrix कर सकती है और बाकी कोई भी Omnitrix नहीं कर सकती है।
Ultimatrix क्या करती है, आर्टिफिशियली डिजाइन करती है और वहाँ पर फ्यूचर में वो एलियन किस तरह से होगा उस तरह करके वहाँ पर Ultimatrix एलियन को ट्रांसफॉर्म करती है, जिसको हम लोग जानते हैं इवोल्यूशनरी फंक्शन के नाम से। अब गाइस ये जो पांच फीचर्स मैंने आपको अभी बताए वो Ultimatrix मात कर सकती है और कोई भी नहीं कर सकता है। तो ये जो Ultimatrix है वो सच में बहुत यूनिक Ultimatrix है। और Ultimatrix का तो हम लोग नाम जानते हैं जो कि है Ultimate Omnitrix, यानी कि Omnitrix का भी इवॉल्व फंक्शन। पर यहाँ पर Ultimatrix पूरी तरीके से बना नहीं था, जिसके कारण यहाँ पर कुछ डिसएडवांटेज भी मिले थे बेन को, जैसे कि बेन जो है वो Ultimatrix के अंदर फंसा रहा। तो ये जो फीचर्स है वो सिर्फ और सिर्फ Ultimatrix के पास है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर अगर आप लोग नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए।